Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
cryptocurrency को लेकर सरकार जल्द ही बड़ा फैसला ले सकती है। आज फिर इस मुद्दे को लेकर संसदीय कमेटी की बैठक है। सरकार शीतकालीन सत्र में cryptocurrency को लेकर एक विधेयक पेश कर सकती है। इसी को लेकर आज अहम बैठक हो रही है। cryptocurरेंसी एक ऐसी करेंसी जिसकी चर्चा दुनिया भर में है और चिंता भी है। चर्चा इसलिए क्योंकि निवेश का यह माध्यम एक बड़े विकल्प के रूप में खड़ा हो रहा है और चिंता इसलिए क्योंकि देश की आर्थिक व्यवस्था के लिए खतरा माना जा रहा है और ब्लैक मनी को व्हाइट करने के उद्देश्य से भी इसका इस्तेमाल हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में इस मुद्दे को लेकर 13 नवंबर को भी बैठक हुई थी। यह बैठक रिजर्व बैंक, वित्त मंत्रालय और गृह मंत्रालय की संयुक्त परामर्श प्रक्रिया के बाद हुई, जिससे मंत्रालय ने cryptocurrency को लेकर विभिन्न देशों और दुनिया भर के विशेषज्ञों से इस पर चर्चा की। cryptocurrency को लेकर सरकार शीतकालीन सत्र में विधेयक ला सकती है। आरबीआई के माने तो cryptocurrency से देश की व्यापक आर्थिक और वित्तीय स्थिरता का गंभीर खतरा पैदा होता है। देश में अब भी कई लोग हैं जो cryptocurrency में निवेश कर रहे हैं। आरबीआई समय-समय पर लोगों को चेतावनी देता रहा है। निवेश में बड़ा खतरा है। दुनिया भर में मुद्राओं को देश के केंद्रीय बैंक नियंत्रित करते हैं, लेकिन cryptocurrency के मामले में ऐसा नहीं है। इसका नियंत्रण खरीद बिक्री करने वाले लोगों के हाथों में सामूहिक तौर पर होता है। यही वजह है कि ज़्यादातर देशों की सरकार या तो इन्हें गैरकानूनी मानती है या इन्हें किसी न किसी रूप में नियंत्रित करने की कोशिश कर रही है। cryptocurrency के खरीद बिक्री के लिए भारत में इस समय 19 क्रिप्टो एक्सचेंज मार्केट हैं। भारत में अब तक cryptocurrency को लेकर कोई ठोस नियम या गाइडलाइन नहीं है। डॉलर और यूरो जैसे नोटों की तरह पिछले 10-12 साल में वर्चुअल दुनिया में कई मुद्राएं सामने आई हैं। मोटे तौर पर cryptocurrency वर्चुअल या डिजिटल पैसा है।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।